हेलो एब्रिवान स्वागत है हमारे इसके नए वीडियो में तो आज हम लोग जो है कोश्ट गाट के जो आई हुई है जो आट से 22 तक चलेगी इसके एलेटेट कुछ हम लोग डाउट के बारे में बात करेंगे तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि मोबाइल से भरना है या मोबाइल से तो मैं सजेस्ट करूंगा भाई आप मोबाइल से मत परो बहुत सारा इसमें डॉक्मेंट अपलोड करना होता है अगर अच्छे से अपलोड नहीं हुआ तो भाई आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा ठीक है तो सबसे पहला मोबाइल से मत भरिए किसी साइ पहला डाउट दूसरा है कि साइबर वाली कैफे के पास जाईएगा तो आप लोग थोड़ा अवेर रहिएगा कि वो गलती टाइप ना करे ठीक है अगर उससे में कोई आप साबर कैबला कोई दूसरा काम कर रहा हूँ तो आप बोल दीजिए आउन से कि वो अच्छे से भा जो चलते हैं लोग डॉक्यमेंट के बारे में तो डॉक्यमेंट में जो हमारा होता है सेल्फ डिक्लिरेशन टेंथ का मार्क सिट हो गया ठीक है और डेट अब बर्द सर्टिफिकेट हो गया यह सारा जो है आप लोग पहले एसकेंड करवा लिजिएगा और यह जो इसमें इ जलती हो गई तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा ठीक है तो चलते हम लोग चौथे डाउट के तो हमारा चौथा डाउट क्या है कि यह जो डिप्लोमा वाला लोग है जितना भी एलेक्टिकल मेकेनिकल और एक्ट्रोनिक्स वाले जितने भी हैं आप लोग फ्रावे रहिएगा उसमें जो कहता है आपका CGPA में बिहार वाले जितने भी हैं जिसे CGPA में आपका होता है CGPA में आपका जो फाइनल होता है तो इसमें आपको बोला जाएगा percentage में convert करने के लिए तो ठीक है हम वीडियो का link देतेंगे नीचे में देख लीजिएगा कैसे हम लोग convert करते हैं यह बिहार SBT जो है पोर्ड वो कैसे convert करता है CGPA पे परसेंटेज तो आप लोग वो देख लीजिएगा उसी कहने असारा अपना percentage डालिएगा बरना second stage में आप लोग छड़ जाएगा ठीक है document verification में आप नहीं होगा तब इसके अलावा जो है select वह फोटो आप लोग उसमें लिखा हुआ है select वह फोटो आप लोग लगाईएगा उसके अलावा कोई और फोटो आपको अपना रियक्ट कर दिया जागा ठीक है हम आपको दिखा देते हैं कि कैसा हम लोग पिछले वार जो था वो किये थे तो देख लीजिए यह देख ल लिखे और नीचे में थम एक्सप्रेशन दाई है थम इंप्रेशन उसके बाद यह सिंगनेचर करके जो बरांच है फोटो आड़ी यह मैं ने पेन काड डाला था अप लोग अगर आपके पास पेन काड है तो पैन काड डालिएगा अलहार काड़ है तो अधार लिगना एक बात एवे रहिएगा कि डेट ऑब बर्थ सेम रहना चाहिए नहीं तो आप लोग को डोकेमेंट वेरिफिकेशन में बहुत दिक्कात होगा ठीक है छट जाईएगा दिक्कत क्या हुआ छट जाईएगा बहुत हाट लेता है ये डोकेमेंट वेरिफिकेशन इसके अलावा अगर आपको कोई डाउट बच जाता है तो आप नीचे कोमेंट कर दिजेगा मैं आपके उस डाउट को बताऊंगा ठीक है ओके थेंक यू